रूस-यूक्रेन के बीच 2 साल से अधिक समय से युद्ध चल रहा है। युद्ध की शुरुआत में तो यूक्रेन ने मजबूती से युद्ध लड़ा, लेकिन युद्ध लंबा खींचने से उसके हथियार खत्म होने लगे। यूक्रेन के हथियार खत्म होते देख बीते 5-6 महीने से रूस ने यूक्रेन पर हमले बढ़ा दिए हैं। अब रूस यूक्रेन पर भारी पड़ गया है और एक एक कर यूक्रेन के इलाकों पर कब्जा करता जा रहा है और उसके बचे खुचे हथियारों को भी नष्ट करता जा रहा है। युद्ध की शुरुआत में अमेरिका, ब्रिटेन जैसे पश्चिमी और नेटो सहयोगियों ने यूक्रेन की मदद की और उसे सैन्य हथियार दिए, लेकिन अब जब यूक्रेन के राष्ट्रपति से लेकर यहां के सैनिक तक हथियारों की कमी की बात कह रहे हैं और सहयोगियों से और अधिक हथियारों की मांग कर रहे हैं, तो उन्हें मदद नहीं मिल पा रही है। हथियारों की कमी से यूक्रेन रूसी हमलों का जवाब तो दूर, अपना बचाव तक नहीं कर पा रहा है। यूक्रेन की हालत को देखते हुए फ्रांस के राष्ट्रपति से लेकर कई अन्य जानकार ये भी इशारा कर चुके हैं कि यूक्रेन अब हार की तरफ बढ़ रहा है। अब एक अखबार ने यूक्रेन की सैन्य खुफिया सेवा GUR के नेतृत्व का हवाला देते हुए बताया कि यूक्रेन की सेना को युद्ध के मैदान में लगातार असफलताओं का सामना करना पड़ रहा है और अब यूक्रेन के पास रूस के ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर सहित अन्य बुनियादी ढांचों पर हमला शुरू करने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं है। रिपोर्ट के मुताबिक GUR brigadier general Dmitry Timkov ने कहा कि उनका देश लाइफ सपोर्ट पर टिके एक मरीज की तरह था। उन्होंने कहा कि हम एक ड्रिप के सहारे चल रहे हैं, हमारे पास जिंदा रहने के लिए पर्याप्त दवाएं हैं, लेकिन अगर पश्चिम चाहता है कि हम जीतें तो हमें पूर्ण उपचार की जरूरत है। उन्होंने पश्चिम से मिलने वाली सैन्य सहायता के कम होने का भी जिक्र किया। यानी उनका कहना साफ है कि उन्हें युद्ध लड़ने और जीतने के लिए और सैन्य हथियार चाहिए। GUR के deputy head major general Vadim Skibitsky ने स्वीकार किया कि यूक्रेन की जीत इस समय असंभव है। कई असफलताओं का सामना करते हुए एजेंसी के पास रूस के अंदर हमला शुरू करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। इस विकल्प को उन्होंने नेटो स्टैंडर्ड प्रोसीजर बताया, जिसे सेंटर ऑफ ग्रेविटी या COG भी कहते हैं। इसके तहत उन टारगेट को निशाना बनाया जाता है जो शारीरिक या नैतिक रूप से दुश्मन देश के लिए सबसे अधिक वैल्यू रखते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक GUR का इरादा 2024 की पहली छमाही में क्रीमियन ब्रिज पर एक नया बड़ा हमला शुरू करने और इसे नष्ट करने का है। इससे पहले भी 2022 और 2023 में यूक्रेन 2 बार इस ढांचे को निशाना बना चुका है।
GUR अधिकारियों ने रूसी ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर पर यूक्रेनी ड्रोन हमलों का भी श्रेय लेने का दावा किया। हालांकि हथियारों की कमी और सहयोगियों से मदद न मिल पाने के संकट से जूझ रहा यूक्रेन अपनी योजनाओं में कब तक और कितना सफल होता है ये तो वक्त बताएगा, लेकिन मौजूदा दौर में वो रूस का मुकाबला करने की स्थिति में नहीं है। आपको ये भी बता दें कि अगर यूक्रेन युद्ध हारता है तो ये सिर्फ यूक्रेन की हार नहीं बल्कि अमेरिका, ब्रिटेन सहित अन्य नेटो देशों की भी हार होगी और अमेरिका की साख पर एक बड़ा झटका लगेगा, क्योंकि प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अमेरिका समेत पश्चिमी देश इस युद्ध के शुरुआत से ही जुड़े हुए हैं।